करेंगे रायपुर से खबर, जहां Congress प्रदेश प्रभारी kumari selja पहुंची हैं Circuit House. Circuit House में Congress जनों से भेंट कर रही हैं। मंत्री कवासी लखमा मुलाकात के लिए पहुंचे हैं Circuit House. विधायक शिशुपाल सोरी, विधायक देवेंद्र यादव समेत अन्य विधायक भी यहां पहुंचे हैं। बड़ी संख्या में Congress पदाधिकारी भी इस भेंट के लिए पहुंचे हैं। तो kumari selja प्रदेश प्रभारी Congress की तरफ से बनाई गई हैं और पहली बार जो है वो chhattisgarh दौरे पर पहुंची हुई हैं। Congress के तमाम वरिष्ठों से जो मुलाकात है वो उनकी चल रही है। तो Circuit House की तस्वीरें सामने आई, जहां पर तमाम जो विधायक हैं वो भी मौजूद हैं, मंत्री कवासी लखमा भी मौजूद हैं।
पूर्व केंद्रीय मंत्री और chhattisgarh congress की नई प्रदेश प्रभारी आ, मैडम, पहली बार दौरा हुआ है, आ, किस तरह कार्यकर्ताओं को चार्ज करेंगे आप?
अभी पी सी सी में जा रहे हैं, वहाँ पर सबसे मिल मिलकर सबसे बात करेंगे।
मैडम, किस तरह की प्राथमिकता रहेंगी आप?
और प्राथमिकता यही है कि जो एक दो तीन बातें हैं कि आज के दिन राहुल जी का संदेश जो है देश के कोने कोने में पहुंचाना है। दूसरा, हमारी सरकार जो यहाँ पर इतना अच्छा कार्य कर रही है वो भी जन जन तक पहुंचना चाहिए। तीसरा, चुनाव आने वाला है, एक साल बचा है, उसके लिए सभी काम करेंगे, ज़मीन पर जाकर काम करेंगे।
मैडम, तेईस के लिए क्या प्लानिंग रहेगी चुनाव के लिए?
और उससे पहले उससे पहले हमारा उससे पहले हमारा पार्टी का अधिवेशन होना है, उसकी तैयारी।
बिल्कुल, हमारे साथ प्रदेश Congress की नई प्रभारी kumari selja, जिनका साफ तौर पर कहना है कि chhattisgarh में Congress सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है, इस मुद्दों को लेकर जो है जनता के बीच जाएंगे। साथ ही उन्होंने कहा कि आज की बैठक में जो राहुल जी का संदेश है वो दिया जाएगा और आने वाले चुनाव को लेकर सभी को एकजुट करते हुए चुनावी मैदान पर उतरना है और पूरी ताकत के साथ चुनाव लड़ना है। कैमरामैन भूपेंद्र के साथ स्वप्निल गोरखड़े, I N H news, Raipur.
तो Congress के प्रदेश प्रभारी हैं kumari selja, वो पहुंची हुई है रायपुर। कल रात आठ बजे रायपुर पहुंची और पहली बार chhattisgarh दौरे पर पहुंची है प्रदेश प्रभारी बनने के बाद। और सबसे पहले उन्होंने यही कहा कि प्राथमिकता यही रहेगी, क्योंकि विधानसभा चुनाव आने वाले समय में है और ऐसे में सबसे बड़ी प्राथमिकता यही है कि Congress की जो जीत है एक बार फिर से यहाँ पर रायपुर में दर्ज हो। तो कार्यकर्ताओं को बूस्ट करने के लिए, चार्ज करने के लिए पहुंची हुई हैं। तमाम मुलाकात जो है वरिष्ठों से आज हो रही है।